Hello students, I am Manoj Sonkar. स्वागत है आप सभी लोगों का Supercoaching Testbook platform पर। और आज जो टॉपिक मैं आप लोगों को याद कराने वाला हूं इस छोटे से वीडियो में, वो है gs ghurye book chronology. कैसे याद करें आप लोगों को हमेशा जो ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है, इस तरह के क्वेश्चंस में आप लोगों को हमेशा प्रॉब्लम रहती है। आप लोगों के साथ हमेशा एक सवाल रहता है कि यार इन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करें, ये जो क्वेश्चंस हैं इसके आंसर्स गलत हो जाते हैं क्योंकि ये संबंधित है क्रोनोलॉजी से। यानी आप लोग सोचते हैं कि यार हर एक किताब और उसका जो डेट है वो हम लोगों को कैसे याद हो, क्या ये पॉसिबल है कि हम डेट सहित बुक्स को याद रख सकें और एकदम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर बना सकें, या कोई और तरीका है जिससे हम क्रोनोलॉजी को बहुत आसान तरीके से याद कर सकते हैं। तो ये जो किताब है ये बुक्स हैं gs ghurye की, arrange the work of G S Ghurye in a chronological order, और नीचे कोड्स दिए गए हैं उनमें से आपको सही क्रम चुनना है। gs ghurye की रचनाओं को काल क्रम अनुसार लगाएं। बहुत बार ये सवाल आता है, gs ghurye की जगह कोई भी थिंकर हो सकते हैं, लेकिन आपको ट्रिक जो है वो यही अपनानी होती है। अब नेक्स्ट, अभी मैं इसका आंसर आप लोगों को नहीं बताने वाला हूं, कुछ देर में आप खुद ही इसका आंसर मुझे बताएंगे। तो गोविंद सदाशिव घुरिये की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक्स जो हम लोगों को दिख रही हैं, सबसे पहली किताब है caste and race in India, second है caste class and occupation, third है इंडियन साधुज, फोर्थ है Bharatanatyam and its costumes, fifth है सिटीज एंड सिविलाइजेशन, सिक्स्थ है शेड्यूल्ड ट्राइब्स, सेवेंथ है रिलीजियस कॉन्शियसनेस, एट्थ है इंडियन कॉस्ट्यूम, नाइन्थ है social tensions in India, tenth है वैदिक इंडिया और इलेवेंथ है द लीगेसी ऑफ रामायण। ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स हैं gs ghurye की। अब इनका क्रोनोलॉजी में हम कैसे याद रखेंगे, तो समझ लीजिए मैं आप लोगों को हमेशा एक कहानी बताता हूं जब भी मैं क्रोनोलॉजी याद कराता हूं, यानी एक बहुत सिंपल तरीका जिससे कि आप सब लोगों को जो क्रोनोलॉजी ऑफ द बुक है वो अच्छी तरह से रट जाएगी। और लोग कहते हैं कि सर आप इस तरह से याद करा देते हैं जैसे कि घोट के पिला दिया गया हो, हम लोग भूलना भी चाहें तो नहीं भूल पाते हैं। तो एक बात याद रखिएगा, gs ghurye का पूरा नाम है गोविंद सदाशिव घुरिये। जब हम गोविंद सदाशिव घुरिये नाम लेते हैं तो उनके नाम से ना ही हमें कोई कास्ट पता चलती है, ना ही हमें कोई रेस पता चलती है, ना ही हमें कोई क्लास पता चलती है और ना ही हमें कोई ऑक्यूपेशन पता चलती है। तो गोविंद सदाशिव घुरिये कहते हैं कि भारत इतना डाइवर्स कंट्री है, वहां पे इतने तरह की कास्ट है, इतने तरह की रेस है, इतने तरह के क्लासेस हैं, इतने तरह की ऑक्यूपेशन है। ऊब गए वो ये सब देख करके, परेशान हो गए और उन्होंने कहा कि मैं इंडियन साधु बन जाऊंगा, अगर मुझे कोई रोक सकता है तो रोक के दिखाए।
इंडियन साधु बनने के बाद उन्होंने भरतनाट्यम वाला कॉस्ट्यूम पहना और शहरों की गलियों में जो है वो भरतनाट्यम करने लगे। शहरों के हर एक गली में गए और वहां पर उन्होंने डांस किया। शहर के लोगों ने जब ये देखा तो उन्हें लगा कि यार ये जरूर कोई शेड्यूल ट्राइब है, शहर का कोई व्यक्ति ऐसे नहीं कर सकता। gs ghurye साहब को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने कहा तुम लोगों को रिलीजियस कॉन्शियसनेस ही नहीं है। और उन्होंने बताया कि गधों ये इंडियन कॉस्ट्यूम का एक हिस्सा है। तो शहर के लोगों को ये बात नहीं पता थी। शहर के लोग टेंशन में आ गए और जब वो बहुत टेंशन में आ गए तो gs ghurye ने उन्हें बताया कि देखो अगर तुम्हें ये टेंशन खत्म करनी है तो तुम्हें वेदा को पढ़ना होगा, तुम्हें रामायण को पढ़ना होगा, और जब तुम वेदा और रामायण को पढ़ोगे तब तुम्हें भारत की असली संस्कृति का पता चल जाएगा। इस तरह से स्टूडेंट विश्वास मानिए कि आप जो भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वो आपको रट जाएगा। अब देखिए gs ghurye की क्रोनोलॉजी यहां पर देखिए कैसे पूछा हुआ है। मैंने आपको क्या बताया, भारत में gs ghurye कहते हैं कि विविध तरह की कास्ट पाए जाते हैं, रेस पाया जाता है, क्लास पाया जाता है, ऑक्यूपेशन पाया जाता है। Caste and race in India, caste class and occupation in India दूसरी किताब, caste and race in India पहली किताब। अब वो ऊब गए इतने कास्ट से, इतने रेसेस से, इतने क्लासेस से, इतने ऑक्यूपेशन से, और वो क्या बन गए, वो इंडियन साधु बन गए। तो यहां पर दी हुई किताब में सबसे पहली किताब जो है वो ये आनी चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद अब जब वो इंडियन साधु बन गए थे तो वो क्या करने लगे, भरतनाट्यम का कॉस्ट्यूम इन्होंने पहना। तो नेक्स्ट जो इनकी किताब थी भरतनाट्यम एंड कॉस्ट्यूम, और वो डांस करने लगे सिटीज में, सिटी और सिविलाइजेशन उनकी नेक्स्ट किताब। और सिटीज में जब वो डांस करने लगे तो वहां के सिटीज के लोगों ने सोचा कि यार ये आदिवासी है, ये शेड्यूल्ड ट्राइब है, तो नेक्स्ट उनकी किताब शेड्यूल्ड ट्राइब। तो उन्होंने क्या कहा कि अरे तुम लोगों को तो रिलीजियस कॉन्शियसनेस ही नहीं है, और इससे वहां के लोगों को क्या हो गया, सोशल टेंशन हो गया, ठीक, सोशल टेंशन हो गया। तो सेकंड किताब कौन सी है यहां पर, वो है रिलीजियस कॉन्शियसनेस। हमारे क्रोनोलॉजी के अकॉर्डिंग यही सेकंड है, और ये कौन सी है, ये थर्ड है।
समझ गए? तो फर्स्ट किताब कौन सी आई? इंडियन साधुस। सेकंड कौन सी आई? रिलीजियस कॉन्शियसनेस। और थर्ड कौन सी आई? Social tension in India. यानी अगर वैसे हम देखें तो सबसे पहला फोर, फिर उसके बाद टू, फिर उसके बाद थ्री, अब फिर उसके बाद है फाइव। तो यानी कि ऑप्शन ए जो है वो एकदम सही आंसर होगा। आंसर इसका क्या है? Option A. अब पिछले एक पेपर में क्योंकि इसका आंसर यूजीसी नेट ने भी एक बार गलत दे दिया था, तो इस वजह से मैंने उसका आंसर गलत करा दिया, तो उसको रेक्टिफाई भी कर लीजिएगा, इसका सही आंसर ऑप्शन ए ही है। अब मिला लेते हैं, देख लेते हैं कि ये सही किया है कि नहीं किया है। हमने पहले इंडियन साधुज रखी है, फिर उसके बाद रिलीजियस कॉन्शियसनेस रखी है, फिर उसके बाद सोशल टेंशन रखी है। देखिए यहां पर इंडियन साधु, इंडियन साधु के बाद रिलीजियस कॉन्शियसनेस और फिर उसके बाद सोशल टेंशन। बोलो, हो गई याद अच्छी तरह से। अब इसी तरह से अगर आप पूरी सोशियोलॉजी को लर्न करना चाहते हैं, ऐसे ही आप हर एक चीज को साधारण तरीके से, बिल्कुल सिंपल तरीके से समझ लेना चाहते हैं, तो ये Foundation Batch आपके लिए है स्टूडेंट्स। और दूसरी बात यह है कि अगर आप चाहते हैं कि और भी थिंकर का मैं इसी तरह से क्रोनोलॉजी आपको याद करा दूं, तो आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अब ये मत सोचिएगा कि पिछले वाले वीडियो के कमेंट बॉक्स में तो बताया था सर, इस बार वाले में भी बताओ, समझिए, तो जरूर मैं उस पर वर्क करूंगा। और अगर आप Foundation Batch लेना चाहते हैं तो स्वागत है आपका। और पेपर वन की क्लासेस नहीं देखते हैं, अगर आपको बोरियत होती है तो बोरियत छोड़ दीजिए, क्योंकि पेपर वन के बगैर बहुत मुश्किल हो जाता है नेट jrf क्वालिफाई करना आज की डेट में। और अगर आप टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा नहीं है, दोनों में से किसी एक का हिस्सा तो आपको होना ही चाहिए। उससे आपके अंदर कंपटीशन की भावना आती है, दूसरे स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं ये आपको पता चलता है, और अब आपकी जो दिशा है वो सही, जो तैयारी है वो सही दिशा में चलने लग जाती है। Thank you very much students. अगर आप इसी तरह के लेक्चर्स और चाहते हैं तो इस, इसी वीडियो के कमेंट में मुझे जरूर से बताइएगा। ज्यादा कमेंट आएंगे, जिस थिंकर पे ज्यादा कमेंट्स है, जिस थिंकर पे ज्यादा लाइक दिखेंगे, उसी पे मैं जो है नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। Thank you very much, all the best, bye bye.